पालगुन मार्च की शुरुवात होते ही, होली की उस्सों की तैयारी अभी सुरू हो जाती है इंदु धर्वें पालगुन मार्च की दौरान, कोई भी सुभकारी है जैसे मुरत, मुंडन, ग्रह प्रवीज, सुभगे, जैसे कारे नहीं की जाती क्योंकि ऐसा माना जाता है, इस मार्च में भद्रिकाल का समय चल रहा होता है भद्रिकाल का अर्थे भद्रा देवी, जो सनी महराज की बेहन है और सुर्य देव की पुत्री है उनका सभावी सनी महराज की तिरह ही अती कठोर माना गया है उनके काल चक्र के समय कोई भी सुब कारे करना लाबदाई नहीं मना जाता लेकिन होली का दहन के पैस्चात सारे सुब मुरत परम हो जाती है रंगों को खेल कर एक नई कल की सिरुवात का हुस्सरे मना जाता है आपके इस वीडियो में हमें कुछ ऐसे उपाय बताने जा रही है जिसे आपके जीवन में कई समय से चल रही समस्याएं समापत हो सकता है बस आपको होली का दहन पर ये कुछ उपाय अवस्से करने चाहिए तो आईए जान लेते हैं पर उससे पहले आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब कर लिजी साथी वीडियो पसंद आए तो एक लाइक जरूर करे होली का दहन के दिन करे ये उपाय अगर बहुत समय से आपकी जीवन में कई सारे कश्ट आ रही है और समस्यां भी दिन प्रती दिन बढ़ते जा रहा है तो होली का दहन के दिन घर के सभी सदस्यों के साथ मिलकर होली का की पवत्र अगनी में देशी घी, धोलॉंग, पतासा, कुमकुम और अगनी के गारा प्रक्रमा करते हुए उसमें सुखे नारियल को चढ़ा दे आप खुद देखेंगे या आपके कश्ट धीरे-धीरे समाप्त होने रखेंगे ध्यान रखें कि घर के सारे सदस्ते मिलकर होली का माता का अरादना करें इससे लाबदाई फल प्राप्त होगा दूसरा उपाई इस मास में सबसे ज़्यादा काले टोटकी कर्म कान किये जाते हैं अगर आपको भी ऐसा लग रहा हो कि आपके साथ भी ऐसा कुछ हुआ है या किसके आप साथ कोई टोटका कर रखा है या आपका कोई काम नहीं हो पा रहा है तो होली का दहन के दिन सुबह से ही अपने जेम में या अपने पास काले तिल काले कापने में बांद कर अपने पास रख ली और रात को होलिका दहन के पूजा के समय उस पोचली को अगनी में डाल दी इससे आप पे किये गए टोटकों का असर नेश्ट हो जाएगा और भगवान तरसीब की किनमा से आप पर चड़ी काली नजर भी उतर जाएगा और हग कोई आपका कुछ बिगार नहीं पाएगा तीसरा अउपाय आपके सत्रुस्त देव आपके जीवन में किसी ने किसी प्रकार की कठनाय या उत्पन करते रहते हैं या किसी बुरी नजर के चलती आप सुष्ट नहीं रह पाते हैं या लंबे समय से आपकी बिमारे भी ठीक नहीं हो पा रही है तो आप इस उपाय को कर सकते हैं आपको करना ही है कि होली का दहन के पूजा के समय आपको गौमती चक्र लाकर उसके साथ होली का दहन अगनी की साथ चक्र लगाने हैं और पूजा के बाद आपको ये गौमती चक्रे अगनी में डाल देना है। इससे आपके लगी बुरिनेजर, सत्रू का भई और सस्ते समझे सारी समस्याइं समापत होने लग जाएगा। चौथा उपाय अगर आपके बहपार में कई सारी समस्याइं उत्पन हो रहा है। धन आपके पास नहीं टिकता है और घर में सदे हुई कलेज का महौल बना रहता है। तो आप ये उपाय अवस्ति करें। आप होली का देन के पूजन के बाद उसकी थोरी सी राख अपने घर म में बांग करक लें और यदि घर में रखना चाहती हैं तो गमले में तुलसी के पौदे के साथ इसे मिटी में मिला ले और रोज इसके सामने दियावस्य जलाएं। इसे घर में और घर के सदस्यों पर काली निजर और टोटकों का परभाव कम हो जाता है। और तो और बैप और साहें खत्म होने लग जाएंगी। उमीदें आपको यह तारी उपाई अवस्य लाबदाई होंगी। और यह तो वीडियो को लाइक करें। और कॉम्ट वक्स में जै महाकाली को और आमारे चाल्ब को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद दोस्तों।